कहीं बच्चे ये भी बाप दादा से रोर्यान करते कि बाबा आपने हमें सर्वशक्तिवान बनाया शक्तिवान भी नहीं सर्वशक्तिवान का वर्दान हर एक बच्चे को प्रमण जनम लेते हुए दिये यादे अपने जनम का वर्दान हर एक बच्चे को पापने मास्टर्शक्तिवान भवका वर्दान दिये किस ने वर्दान दिया आलमेटी अधारटी ने लेकिन कंप्लेन करते हैं कि जिस समय जो शक्ति चाहिए वो आती नहीं है आर्डर नहीं मानती वो क्यों जब आलमेटी अधारटी का वर्दान है उससे बड़ा कोई नहीं तो वर्दान के इस्तिती में इस्तित रहकर के अगर आर्डर करो तो हो नहीं सत्ता के आप अर्डर करो और शक्ति नहीं मानें एक दो आत्मा मालिक है सरवश्यक दीवान का वर्दान मिला हुआ है उस स्वरूप में इस्तितों के मालिक हूं वर्दान दोनों स्वरूप के जबर्दी के इस्तिती में रहके आर्डर करों शक्ति आप का नहीं मानें असंभव क्यों के वर्दान और पाप के प्रापर्टी का अधकार संकाम योगब बार आप सबको सर्वश्य दिवान का टाइटल में लाएं सरफ उस इस्तिती में इस्तित नहीं रहते सदा नहीं रहते कभी कभी आजयते यह कभी शब्द अपने प्रहमण डिश्टनरी से निकाल दो अभी अभी आज़र आप कहते हो ना कि बाबा आपको अभी याद करते हैं तो आप आज़र हो जाते है अन्बाव हाथ उड़ाओ अन्बाव है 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 अभी देखो हाथ तो अठा रहे हैं बाप आज़र हो जाता हसूर आज़र हो जाता तो यह शक्ति क्या है यह शक्तिया यह शक्तिया आज़र है भी आपको बापके प्रापर्टी में मिली है तुम मालिक बनके आडर करो मालिक बनके आडर नहीं करते हूँ शक्ति को जाती है ना तो उसी इस्तिती में रहते हुए आडर करते हूँ तो मालिकी नहीं है आडर क्यों माले